So guys welcome back. तो अब तक हमने देख लिया था शॉर्ट सर्किट ऑपरेटर वगैरह सब कुछ देख लिया। अब हम नेक्स्ट ऑपरेटर नाइन्थ ऑपरेटर देखते हैं, type cast operator. Type cast operator क्या चीज़ होता है? तो टाइप कास्ट, किसी भी टाइप को किसी और कास्ट में कन्वर्ट करने को हम क्या कहते हैं? टाइप कास्ट। टाइप कास्ट इसे हम कहते हैं टाइप कास्टिंग भी, काफ़ी ज़्यादा फेमस है टाइप कास्टिंग, है ना। काफ़ी, काफ़ी कॉमन क्वेश्चन भी जनरेट होते हैं इसे इंटरव्यू वगैरह में टाइप कास्टिंग से रिलेटेड। तो टाइप कास्टिंग के दो मेथड दो मेथड होते हैं, एक इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग होती है, एक एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग होती है। तो हम इसको वन बाई वन सारे केसेस यहाँ पे भी देखेंगे। तो यहाँ पे इम्प्लिसिट पहला हम लेते हैं implicit, implicit type casting. Implicit type casting क्या होता है, ठीक है। इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग कहने का मतलब जो कंपाइलर टाइप कास्ट करता है, है ना, जो हम नहीं करते, प्रोग्रामर नहीं करता, जो कंपाइलर टाइप कास्ट करता है उससे हम कह देते हैं इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। मैंने यहाँ पे सारे फाइल वाइल बना ली है भाई, तो आप, आप लोग भी अपना फाइल वाइल बना लेना, अपने नोट्स जैसे मैं यहाँ पे फॉलो करा रहा था वैसे सारे, अब हर वीडियो में तो कर नहीं सकता, तो अपने सारे जो मैं फॉलो कर रहा था सारे क्लास वगैरह बना के अपने नोट्स वोट्स के लिए यहाँ पे कमेंट बॉक्स वगैरह बना के नोट्स वोट्स तैयार करते रहना, ताकि इन फ्यूचर आपको जब रिवाइज करना हो तो आपको ईजिली सारे सोर्सेज अवेलेबल हों, खुद के नोट्स अवेलेबल हों, ठीक है। ओके, सो अब यहाँ पे हम टाइप कास्टिंग से समझते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, लाइक मैंने यहाँ पे लिया int x is equals to a, a, right, and यहाँ पे मैंने प्रिंट कर दिया system dot out dot print L N, यहाँ पे मैंने प्रिंट कर दिया x को। जब मैंने यहाँ पे x को प्रिंट किया तो हमें आउटपुट क्या मिला, 97 मिला। अब आप मुझे बताओ यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हुई। कैसे इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हुई? क्योंकि हमने यहाँ पे कैरेक्टर वैल्यू दी थी, है ना। हमने x में, x में कौन सी कैरेक्टर, x कौन सा टाइप है, इंटीजर टाइप है। X के इंटीजर टाइप पे हमने कौन सी, कौन सी वैल्यू दी, कैरेक्टर वैल्यू दी। लेकिन जब हम यहाँ पे x में कोई कैरेक्टर वैल्यू दे रहे हैं तो हमें कोई एरर नहीं मिल रही है, तो हमें यहीं पे क्या मिल रहा है, एक टाइप कास्टिंग मिल रही है। यहाँ पे टाइप कास्टिंग हो रही है। कौन सी टाइप कास्टिंग हो रही है, इम्प्लिसिट, इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हो रही है, इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हो रही है। कौन कर रहा है ये, कंपाइलर कर रहा है। क्यों कर रही है? क्योंकि जब हम जानते हैं कि जब हमारा कैर वैल्यू है, तो कैर वैल्यू, कैर क्या है हमारा लोअर, लोअर डेटा टाइप है, लोअर लेवल डेटा टाइप है। तो जब लोअर लेवल डेटा टाइप से हम कुछ कन्वर्ट करते हैं हायर लेवल डेटा टाइप में, तो हमारा इम्प्लिसिट का इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हो जाता है। कौन करता है ये, कंपाइलर करता है। ये क्या करेगा, हमारे आस्काई वैल्यू को क्या करेगा, आस्काई वैल्यू जो भी आस्काई वैल्यू को उसको किसमें स्टोर कर देगा, हमारे एक्स वैल्यू में स्टोर कर देगा। अब एक्स में कितना आ जाएगा, 97 आ जाएगा। अब 97 आ गया एक्स में, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, 97 क्या आ जाएगा हमारे पास, आउटपुट आ जाएगा। तो अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि टाइप कास्टिंग करता कौन है, टाइप कास्टिंग हमेशा कंपाइलर करता है। कौन सा, implicit type casting. Implicit type cast, type casting is done by the compiler ना, कंपाइलर की, कंपाइलर के द्वारा इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग होती है। अच्छा, इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग कब होती है ये देख लेते हैं। When a lower, lower level data type data type is converted into bigger level data type data type then implicit typecasting then implicit typecasting is done. जब लोअर लेवल के, जब लोअर लेवल के डेटा लेवल, जब लोअर लेवल के डेटा टाइप कन्वर्ट होते हैं हायर लेवल के डेटा टाइप में, तब हमें इम्प्लिसिट TypeCasting की जरूरत पड़ती है। अब आप लोगों को समझ नहीं आ रहा हो कि लोअर लेवल हायर लेवल के लेवल क्या है, तो मैं एक छोटा सा यहाँ पे एक कोड ले लेता हूँ, सॉरी छोटा सा डायग्राम बना लेता हूँ मैं, ना, फिर आपको अच्छे से समझाता हूँ। सो ये होता, ये है हमारे पास लेवल ऑफ डेटा टाइप। तो level of data type in the sense जो सबसे छोटा क्या होता है, बाइट होता है, उसके बाद क्या होता है, कैर होता है, उसके बाद क्या होता है हमारे पास शॉर्ट होता है, फिर उस, उसके बाद आता है इंट, उसके बाद लॉन्ग, फिर उसके बाद फ्लोट, फिर उसके बाद डबल, राइट। तो ये होती है हमारी data, data hierarchy, data type hierarchy, है ना। तो जब लोअर डेटा टाइप से, यानी कि जब बाइट से, सपोज बाइट से अगर हमें शॉर्ट जाना है तो इम्प्लिसिट, इम्प्लिसिट कन्वर्जन हो जाएगा। कौन करता है ये, कंपाइलर करता है। लाइक कैर से हमें कहाँ जाना है, इंट में जाना है। जैसे हम यहाँ पे अपने एग्जांपल में कैर से क्या, कैर से इंट में गए ना, तो कैर क्या है, लोअर लेवल है, लोअर लेवल डेटा टाइप है। तो लोअर लेवल से हायर लेवल जाने में हमारी का कंपाइलर क्या करेगा, इम्प्लिसिट कन्वर्जन कर लेगा, उसी जिसे हम कह देते हैं इम्प्लिसिट TypeCasting कह देते हैं, ठीक है। तो इसे कहते हैं इम्प्लिसिट TypeCasting कह देते हैं, ठीक है। ओके, सो अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। एक, एक छोटा सा और एग्जांपल यहाँ पे ले लेते हैं। लाइक मैंने यहाँ पे लिया double, double D is equals to ten, ठीक है। सो टेन, आप यहाँ पे देखो टेन किस टाइप का है। अच्छा, मैं इसको अगर यहाँ पे प्रिंट करूँ, मैं यहाँ पे अगर इसको प्रिंट करूँगा तो हमें आउटपुट कितना मिलेगा, टेन पॉइंट ज़ीरो, ठीक है। अब हमने दिया था वैल्यू यहाँ पे टेन, है ना, टेन हमने स्टोर किया था डी में, लेकिन हमें आउटपुट मिला टेन पॉइंट ज़ीरो, यानी डबल टाइप का हमें मिला। तो यहाँ पे टेन क्या है, टेन एक इंटीजर टाइप है, तो इंटीजर टाइप है, यानी कि हमने यहाँ पे देखा था, हमने यहाँ पे देखा जो लेवल हायरार्की हमने देखी, डबल क्या लेवल की, डबल क्या है सबसे हायर लेवल पे होता है, इंट क्या है हमारा लोअर लेवल पे है। तो हमने लोअर लेवल से, लोअर लेवल से हमने हायर लेवल पे जाने की कोशिश करी, तो लेवल लेवल से, लोअर लेवल से जब हायर लेवल पे जाते हैं डेटा टाइप में, तो हमारी जो कंपाइलर होती है वो इम्प्लिसिट क्या कर देती है, TypeCasting कर देती है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इम्प्लिसिट, इम्प्लिसिट TypeCasting हो रही, इम्प्लिसिट TypeCasting हो रही है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्या कर रहा है कंपाइलर, क्या कर रहा है, इम्प्लिसिट TypeCasting कर दे रहा है। मैं यहाँ पे डी को अगर प्रिंट करूंगा तो हमें टेन पॉइंट ज़ीरो मिलेगा, राइट। सो, uh, यहाँ पे भी क्या डबल, डबल क्या हायर लेवल है, टेन क्या है इंट है, तो इंट से हम किस में जा, किस में जा रहे हैं, डबल में जा रहे हैं, तो लोअर से हायर में जा रहे हैं, तो हमें क्या मिलेगा, इम्प्लिसिट TypeCasting होती है। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है इम्प्लिसिट TypeCasting के लिए, वो हम यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। Note one, note one, note one ये है कि इम्प्लिसिट TypeCasting में कोई भी लॉस नहीं होता है, no loss in implicit typecasting, implicit typecasting. ये जो मैं बोल रहा हूँ no loss in implicit TypeCasting, ये हो सकता है अभी ना समझ आए, लेकिन जब हम एक्सप्लिसिट TypeCasting पढ़ेंगे अभी थोड़ी देर बाद, तो हम समझ में जाएंगे कि क्या लॉस हो रहा है क्या नहीं लॉस हो रहा, वो हम आगे थोड़ी देर में अच्छे से क्लियर आउट कर लेंगे, ठीक है। ओके, सो अब हम पढ़ते हैं एक्सप्लिसिट TypeCasting, है ना। अभी तक हमने देखा था इम्प्लिसिट TypeCasting, अब हम देख लेते हैं इम्प्लिसिट। इम्प्लिसिट में सब कुछ मैंने कवर कर लिया, होप सो, हाँ कर लिया है। अब एक्सप्लिसिट TypeCasting कर लेते हैं। ये है एक्सप्लिसिट TypeCasting. अच्छा, ये जो, अ, लेवल ऑफ डेटा टाइप, यहाँ पे, अ, यहाँ पे हम लिख लेते हैं need for implicit, implicit TypeCasting when lower level data type conversion to higher level, ठीक है, ओके ओके। सो इसका जो, अ, जो एक्सप्लिसिट TypeCasting में इसका उल्टा होता है, जब हमें हायर लेवल से लोअर लेवल कन्वर्जन करना होता है तो हमें एक्सप्लिसिट खुद प्रोग्रामर क्या करता है, यहाँ कंपाइलर नहीं करता है, यहाँ प्रोग्रामर करता है, अपने रिस्क पे करता है, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या होता है, यहाँ लॉसी प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो लेवल ऑफ डेटा टाइप होती है यहाँ पे इसका उल्टा होता है, मतलब हमें हायर लेवल से लोअर लेवल पे आना है, अगर हायर लेवल से लोअर लेवल पे आना है तब हमें ये देखने को मिलता है, कौन सा एक्सप्लिसिट TypeCasting देखने को मिलती है, राइट। ओके, मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ अच्छे से। ओके, जब सपोज अगर हमने यहाँ पे, अ, सपोज हमने इंटीजर वैल्यू ले रखी है, इंटीजर में हमें डबल, मैं एक, एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ, एग्जांपल लेके समझाता हूँ। लाइक मैं यहाँ पे ले लेता हूँ एक्सप्लिसिट TypeCasting, मैंने यहाँ लिया int, int x is equals to 130, int x is equals to 130। फिर हमने यहाँ पे सॉरी x ले रखा हमने तो x1 ले लेते हैं। फिर हमने यहाँ पे बाइट टाइप का एक, अ, डेटा टाइप लिया, byte b is equals to, मैंने यहाँ पे x को इसमें स्टोर कर दिया, ठीक है। अच्छा, अब आप यहाँ पे देखो हमें क्या मिल रही है, एरर मिल रही है। क्यों? क्योंकि कंप-, यहाँ पे मिलेगा हमें कंपाइल टाइम एरर। क्यों मिलेगी? यहाँ पे आप देखो पॉसिबल लॉसी कन्वर्जन मिलेगा, पॉसिबल लॉसी, आप देखो यहाँ पे possible lossy conversion from int to byte, ये हमारा क्या है, एरर है यहाँ पे, इनकम्पेटेबल टाइप, इसे हम यहाँ पे लेट लिख लेते हैं। तो यहाँ पे कौन सा एरर मिल रहा है, compile time error, incompatible type, possible lossy conversion from int to byte. हम यहाँ क्या किसकी कोशिश करें, एक्स क्या है, इंटीजर टाइप है, अब बी क्या है, बाइट है। तो एक्स क्या है, एक्स की वैल्यू 130 हम किसमें स्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं, बाइट में स्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमें यहाँ पे एरर, एरर मिल रही है, राइट। तो ये हमें, आ, यहाँ पे हमें क्या मिलेगी, एरर मिलेगी, राइट। अच्छा, अब इस एरर को हमें अवॉइड करने के लिए हम क्या करेंगे, एक्सप्लिसिट TypeCasting करेंगे। लाइक हमने यहाँ पे सेम कोड में फिर से लिख रहा हूँ बाइट बी, मैं यहाँ पे एक्सप्लिसिट TypeCasting मतलब जो भी इंट वैल्यू है उसको हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, बाइट में कन्वर्ट कर दिया। ये क्या है हमारा एक्सप्लिसिट TypeCasting है। हम क्या कर रहे हैं, जिस डेटा टाइप में हमने हायर लेवल, हायर लेवल मतलब इंटीजर क्या था, हायर लेवल था, है ना। आप यहाँ पे देखो इंटीजर क्या था, हायर लेवल था। हायर लेवल से हम किस पे जा रहे हैं, बाइट, लोअर लेवल पे जा रहे हैं, हायर लेवल से लोअर लेवल पे जा रहे हैं। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, एक्सप्लिसिट TypeCasting करेंगे। एक्सप्लिसिट TypeCasting के लिए जिस लेवल पे हमें जाना है उसको हम क्या करेंगे, एक्सप्लिसिटली डिफाइन कर देंगे। तो यहाँ क्या हो रहा है, एक्सप्लिसिट TypeCasting. यहाँ हमें कौन सी TypeCasting देखने को मिल रही है, एक्सप्लिसिट TypeCasting देखने को मिल रही है। तो एक्सप्लिसिट TypeCasting हो रही है यहाँ पे। और ये आ, अच्छा, अब इसको हम प्रिंट करेंगे। एक छोटा सा यहाँ पे ट्विस्ट देखने को आपको मिलेगा, है ना। अभी उसे हम अच्छे से समझ लेंगे इस ट्विस्ट को। पहले उस ट्विस्ट को तो दिखा दो। प्रिंट मैं यहाँ पे अगर बी को प्रिंट कर रहा, बी को प्रिंट कर रहा तो हमें आउटपुट कितना मिलेगा, अकॉर्डिंग टू यू आउटपुट कितना मिलेगा, 130? बिल्कुल नहीं, हमें आउटपुट मिलेगा माइनस वन ट्वेंटी सिक्स मिलेगा। थोड़ी सी सरप्राइजिंग है, मैं करके दिखाता हूँ इसे। इसको मैंने प्रिंट किया यहाँ पे, ओ भाई सॉरी, यहाँ पे मैंने एक्स वन ले रखा है ना, तो एक्स वन ही होगा ना इसमें। मैंने एक्स वन को इस ऊपर मैंने एक्स ले रखा था, वो वैल्यू आ रही थी 97, राइट। तो, ओके, अब इसको हम प्रिंट करके देखते हैं फिर से, हमें माइनस वन ट्वेंटी सिक्स आउटपुट मिलेगा। आप यहाँ पे देखो माइनस वन ट्वेंटी सिक्स आउटपुट मिल रहा है। अब ये ऐसा क्यों हो रहा, थोड़ी देर में बताऊंगा, अभी नहीं, थोड़ी देर में बताऊंगा। आप यहाँ पे होल्ड ऑन रखना, तब तक हम ये देख लेते हैं। मैं, मैंने कहा था कि जो हमारा एक्सप्लिसिट का TypeCasting होती है वो लॉसी होती है। लॉसी मतलब उसमें डेटा क्या होती है, लॉस होती है। हमने कैसे लॉस होती है, हमने यहाँ पे एक्स वन में कितना दिया था, वन थर्टी वन, हमें आउटपुट कितना मिला, माइनस वन ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पे क्या हुआ, डेटा लॉस हुआ। तो हम यहाँ पे पॉइंट्स लिखेंगे। पॉइंट्स हमारा क्या है, explicit, explicit typecasting is lossy, lossy typecasting. इसीलिए हमें एरर क्या मिल रही थी, आप यहाँ पे देखो जो हमें एरर मिल रही थी पॉसिबल लॉसी कन्वर्जन मिल रहा था, कि पॉसिबल है कि यहाँ पे प-, जो हमारा कन्वर्जन, अगर हम कन्वर्जन कर रहे हैं तो हमें ल-, हमारा जो डेटा हो जाए, डेटा क्या होगा, वो लॉस हो सकता है। इसीलिए यहाँ पे हमें ये एरर मिलती है possible lossy conversion from the compiler error, ठीक है। सो, अ, यहाँ पे हमें क्या मिला, माइनस वन ट्वेंटी सिक्स। दूसरी चीज़ हमने यहाँ पे क्या नोटिस की, जो explicit, explicit conversion typecasting is done by, done by programmer at their own risk. Own risk क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉसिबल लॉसी कन्वर्जन होने वाला है, इसलिए यहाँ पे ओन रिस्क क्यों, क्योंकि इनका डेटा क्या हो सकता है, लॉस हो सकता है, कुछ डेटा क्या हो सकता है, लॉस हो सकता है कन्वर्जन के टाइम पे, राइट। अच्छा, ये हमने देख ली। अब हम यहाँ पे ये चेक करते हैं कि ये जो हमने यहाँ पे 130 रखा था तो ये 130 से माइनस वन ट्वेंटी सिक्स कैसे मिला, ये चीज़ हम देखते हैं। तो मैं थोड़ा सा एक विजुलाइज करने के लिए, एक, अ, विजुलाइज करने के लिए ग्राफिकल, अ, पॉइंट ऑफ व्यू बना लेता हूँ, फिर उसे आपको अच्छे से समझाता हूँ। अब इस चीज़ को समझते हैं यहाँ पे।
सो, जैसे हमने यहाँ पे देखा int x is equals to हमने one thirty, x one is equals to one thirty one, one thirty लिया था, तो एक्स वन ही कोई वेरिएबल है, एक्स वन में क्या आ गया हमारे पास, वन थर्टी आ गया, ठीक है, वन थर्टी आ गया। ये एक्स वन नाम का कोई वेरिएबल है जिसमें क्या आ गया, वन थर्टी वन आ गया। अच्छा, एक्स वन किस टाइप का डेटा टाइप है, एक्स वन हमारा किस टाइप का है, एक्स वन हमारा इंटीजर टाइप का। तो हम जानते हैं इंटीजर की जो साइज होती है वो कितनी बाइट की होती है, फोर बाइट की होती है। फोर बाइट का कहने का मतलब कितना हुआ, थर्टी टू बिट का हुआ। फोर बाइट मतलब थर्टी टू बिट हुआ, ये हम बार बार कह रहे हैं, बार बार देख रहे हैं, ठीक है, थर्टी टू बिट का हो गया हमारे पास। तो यानी वन थर्टी को हम अगर थर्टी बिट में, थर्टी टू बिट में अगर रिप्रेजेंट करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारे पास रिप्रेजेंटेशन आएगी। ये वाली वन थर्टी को अगर थर्टी बिट में बाइनरी में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हमारे पास ये रिप्रेज-, ये रिप्रेजेंटेशन आती है। एक बार आप एक बार करके देख लेना। ओके, तो अब हमने यहाँ पे देखा एक्स वन कर लिया। फिर जब हमने यहाँ पे एक्सप्लिसिट TypeCasting किया, जब हमें एक्स वन को हम बी में कन्वर्ट कर रहे थे, इंटी बाइट में कन्वर्ट कर रहे थे, तो हमें क्या मिल रहा था, कंपाइल टाइम एरर मिल रहा था, पॉसिबल, पॉसिबल लॉसी कन्वर्जन मिल रहा था, एरर मिल रहा था। तो हमने क्या किया यहाँ पे एक्सप्लिसिट कन्वर्जन किया, एक्सप्लिसिट TypeCasting किया, क्योंकि कंपाइलर ने हाथ खड़े कर लिए भैया कि यहाँ पे डेटा लॉस हो सकता है, मैं कोई इम्प्लिसिट कन्वर्जन नहीं कर सकता। यहाँ पे आप हायर लेवल से लोअर लेवल पे लेवल लोअर लेवल पे आ रहे हैं, तो आप क्या करो, अपना खुद का TypeCasting करो, अपने रिस्क पे TypeCasting करो। तो प्रोग्रामर ने क्या किया, प्रोग्रामर ने यहाँ पे TypeCasting की, बाइट में क्या किया, TypeCasting कन्वर्ट किया यहाँ पे बाइट में। अब बाइट में जब कन्वर्ट किया तो बाइट में, बाइट का जो साइज होता है वो कितना होता है, बाइट का साइज हम जानते हैं वन बाइट होता है, है ना, वन बाइट होता है। तो वन बाइट साइज मतलब कितना होता है, एट बिट होता है। वन बाइट मतलब वन बाइट में कितना बिट होता है, एट बिट होता है, है ना, एट बिट होता है। तो जब ये पूरा थर्टी, ये पूरा थर्टी टू बिट का जो साइज था हमारे पास इंटीजर का, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एट बिट में, यानी लेफ्ट मोस्ट से हम लेके आ जाएंगे एट बिट। ये हमारा एट बिट किस क्या मिल जाएगा, हमारा बाइट में मिल जाएगा। जब हमें एट बिट बाइट में मिल गया तो हमने देखा हमारे, हमारे पास जो एक्चुअल वैल्यू मिली, वो एक्चुअल वैल्यू क्या मिली हमें, वो देख लेते हैं यहाँ पे। Actual value, okay, actual value हमें मिली वन, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, ऐसे फाइव टाइम ज़ीरो, फिर वन, फिर ज़ीरो। टोटल एट बिट है। एक बार काउंट कर लेते हैं, eight one two three four five six seven eight, total eight bit हमें मिली। और हम जानते हैं कि जब हम बाइनरी रिप्रेजेंटेशन देखते हैं तो हमें जो लेफ्ट मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट होता है वो कौन सा बिट होता है, साइन बिट होता है। तो साइन बिट का अगर वो ज़ीरो है तो प्लस है, अगर वो वन है तो नेगेटिव। तो ये कौन सा, अ, कौन सा साइन मिला हमें, निगेटिव साइन मिला। और हमने ये भी देखा जब ये निगेटिव साइन होता है तो निगेटिव साइन के लिए हम क्या करते हैं, टूस कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट करते हैं। टूस कॉम्प्लीमेंट कन्वर्ट करने का मैंने एक तरीका बताया था, जब इसका टूस कॉम्प्लीमेंट कन्वर्ट करेंगे टूस में कन्वर्ट करेंगे अगर, तो टूस में क्या कर, क्या बताया था मैंने, जो लेफ्ट मोस्ट से हम देखते आएँगे, लेफ्ट मोस्ट से हम देखेंगे, जहाँ हमें फर्स्ट वन मिलेगा वहाँ हम रुक जाएँगे, उस वहाँ तक हम सेम एज इट इज़ उतार लेंगे, बाकी जीरो का वन कर देंगे, वन का जीरो कर देंगे। लाइक हमने यहाँ जीरो देखा तो जीरो हमने यहाँ पे उतार लिया ऐसे एज इट इज़, क्यों? क्योंकि अभी हमें वन नहीं मिला। हमने वन देखा, वन हमें मिल गया तो वन को हम एज इट इज़ उतारेंगे, बाकी सारे को हम क्या कर देंगे, एज इट इज़ उतार लेंगे। One, sorry as it is नहीं, जीरो का वन कर देंगे, वन का जीरो कर देंगे, one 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 one, five time one three two five, okay five time one, और एक साइन बिट हमारा ऑलरेडी है यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारी ये वैल्यू जब कन्वर्ट करोगे, इतनी वैल्यू जब कन्वर्ट करेंगे हमें मिलेगा वन ट्वेंटी सिक्स, हमें कितना मिलेगा वन ट्वेंटी सिक्स। और जो हमारी साइन बिट है, ये जो साइन बिट है ये क्या रिटर्न कर रहा है हमारे पास, माइनस रिटर्न कर रहा है ना। तो हमारी टोटल वैल्यू कितनी हो गई, माइनस वन ट्वेंटी सिक्स। तो होप आपको समझ में आया कि ये वैल्यूएशन कैसे हुआ। हमने यहाँ पे जब, जब हमने एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन किया तो हमें हमारी जो वैल्यू होगी वो पॉसिबल, पॉसिबली लॉस हो सकती है ना, है ना। तो हम यहाँ पे इंटीजर से बाइट में आ गए यहाँ पे। तो हम जो, जब हम एक्सप्लिसिट टाइप टाइप कास्टिंग करते हैं तो किसके लिए टाइप कास्टिंग करते हैं, जब हमें हायर लेवल से lower level data type conversion करना होता है तो हम एक्सप्लिसिट टाइप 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 कास्टिंग करते हैं। लेकिन जब हमें लोअर से हायर में जाना होता है तो कंपाइलर अपने आप किसी से बिना पूछे हम अपने आप क्या कर देता है, वो कन्वर्ट कर देता है, और ये इसमें कोई लॉस नहीं होती इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग में, ठीक है। ओके, सो होप ये सारी चीज़ें क्लियर हो। एक मैं छोटा सा आपको एग्जाम एग्जाम्पल देता हूँ, आप अपने आप अपने हिसाब से करना। एक छोटा सा असाइनमेंट है, आप कर लेना। यहाँ पे असाइनमेंट ले लेता हूँ। असाइनमेंट, असाइनमेंट, असाइनमेंट में क्या है, इंट, एक इंट है, आ, कोई वेरिएबल ले लिया हमने, var is equals to हमने इसमें 150 वैल्यू ले ली, 150 वैल्यू ले ली, शॉर्ट, शॉर्ट एस लिया हमने, इसमें हमने इसको हमने टाइप कास्ट किया शॉर्ट में, एंड हमने इसमें वैर वेरिएबल क्या किया, स्टोर कर दिया। फिर हमने प्रिंट कर दिया system dot out dot print then मैंने यहाँ पे एस को प्रिंट कर दिया, ठीक है, एस को प्रिंट कर दिया। एक और यहाँ पे ले लेते हैं, सेम बाइट ले लेते हैं, बाइट, बाइट बी ले लेते हैं, इस सॉरी बी हमने ले रखा ऑलरेडी, तो बी ना रखे हम यहाँ पे बी वन ले लेते हैं, बाइट बी वन, और यहाँ पे type casting, explicit type casting कर देते हैं, बाइट बी बाइट, एंड यहाँ पे वैर वैल्यू इसमें डाल देते हैं, ठीक है, हमने वैर वैल्यू यहाँ पे डाल दी। और फिर उसके बाद बाइट बी वन को भी हम क्या कर देते हैं, प्रिंट कर देते हैं। अब बस आपको ये बताना है कि इन दोनों का आउटपुट क्या आएगा। मैं आउटपुट बता देता हूँ, आप ट्रेस आउट कर लेना अपने हिसाब से, है ना। जब हम इसे कन्वर्ट करेंगे, शॉर्ट में कन्वर्ट करेंगे तो हमें 150 ही मिलेगा, और जब हम इसे बाइट में कन्वर्ट, बाइट में वो करेंगे, टाइप कास्ट करेंगे तो हमें वन नॉट सिक्स आंसर मिलेगा, ठीक है। तो कैसे मिलेगा, हमने यहाँ पे एक छोटा सा ओवरव्यू लिया, जब 130 को करके कैसे लिया, कैसे करा, वो आप भी, अ, अपना प्रैक्टिस करना, असाइनमेंट है ये, प्रैक्टिस करना है ना। एक बार मैं आपको बता देता हूँ, शॉर्ट की साइज़ जो होती है हमारे पास कितनी होती है, 2 बाइट की होती है, यानी 16 बिट की होती है। 2 बाइट मतलब 16 बिट, बाइट की साइज़ हमने देखी कि 1 बाइट यानी कि 8 बिट की होती है। तो hope implicit and explicit type casting आपको अच्छे से समझ में आए हो। इसमें अभी भी कोई अगर डाउट है तो, अ, विदाउट एनी हेजिटेशन आप, अ, कमेंट डाउन कर सकते हो मुझे, let me know, I will, uh, cover it out in next video.